पहले आप सभी को केंटरबरी परिवार की ओर से मात्री दिवस की हारदिक शुब कामना है मा एक ऐसा शब्द जिसे सुनकर ऐसा लगता है जैसे सारे जहां की खुश्यां इस एक शब्द में समा गई हो बच्चा हो, बड़ा हो या बुढ़ा हो मा के सामने वे एक बच्चा ही रहता है मा दुनिया जहां की मुसिबत जेल कर अपनी संतान पर आज नहीं आने देती मा ईश्वर का दूसरा रूप है जिस प्रकार ईश्वर कभी हमारा बुरा नहीं करते उसी प्रकार मा भी कभी अपने बच्चों के लिए बुरा नहीं सोच सकती उसकी हर डांट में हमारी भलाई छुपी होती है वह डांट कर हमें सही रहा दिखाती है हमारा मार्क दर्शन करती है हमारा फर्ज बनता है कि हम अपनी मा का कहना माने उनका आदर सम्मान करें, उनकी छोटी-छोटी बातों को ध्यान से सुनें और उनकी कामों में मदद करें, उनकी सेहत का ध्यान लखी, अब मैं चन्द पंक्तियां इस विशेप आपको सुना रही हूँ, फिक्र में बच्चों की कुछ, इस तरहा घुल जाती है मा, नौजवां होते हुए भी बूड़ी नजर आती है मा, चोट लगती है हमें, और चिलाती है मा, मांगती है कुछ नहीं, अपने लिए उपर वाले से, अपने बच्चों के लिए दामन फैलाती है मा, पैलाती है मा, याद आती है मा, मा का कर्ज कभी हम अदा कर सकते नहीं क्योंकि अपने खून, प्यार और ममता से हमें सीच्टी है मा, सीच्टी है मा, ऐसी होती है मा, ऐसी होती है मा, धन्यवाद